Jaigurudev friends, आपका मेरे चैनल JGD all craft में स्वागत है। आज हम इस तरह से दो रंग से बड़ी प्यारी सी Laddu Gopal की dress बनाएंगे। ये हमने इस तरह से स्टार शेप में ड्रेस बनाई है हमने। इसके अंदर मैंने आगे डोरी डाली है, ये आपके ऊपर ऑप्शनल है। अगर आप इसे खुला रखें तो इसमें डोरी डाल लें और इस ड्रेस की तरह बंद रखें तो आप इसमें डोरी ना डालें। इसके साथ के हमने कैप भी बनाई है। ये हमारे जीरो और एक नंबर के Laddu Gopal की dress है। तो चलो हम ये बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले अपनी ऊन के अंदर हम ग्यारह चैन बना लेते हैं। फिर इसके अंदर हम एक चैन और बनाएंगे। फिर पहली चैन को तो स्किप कर देंगे, सभी चैन के अंदर एक एक सिंगल crochet बनाएंगे। तो एक लूप हमारा crochet में रहता है और दूसरे चैन में डाल के एक लूप लेंगे, इस तरह दो का एक करेंगे। इस तरह सभी चैन के अंदर मैं एक एक सिंगल crochet बना के अपनी इस रो को कंप्लीट करती हूँ। इस तरह हमने ग्यारह चैन के अंदर ग्यारह सिंगल crochet बना लिए। अब शुरू में यहाँ पे तीन चैन बनाएंगे, अपने वर्क को टर्न करेंगे। पहली चैन में पहला डबल crochet हो गया, इसी जगह एक डबल crochet और बनाएंगे। तो पहली चैन में हमारे दो डबल crochet हो गए। अब दूसरी चैन में भी हम दो डबल crochet बनाएंगे। तीसरी चैन में हम एक ही चैन में तीन डबल crochet बनाएंगे। एक बार, दो बार, तीन बार, तीन डबल crochet बनाते हैं। फिर चौथी चैन में दो बार बनाएंगे, पांचवी चैन में तीन बार बनाएंगे, छठी चैन में दो बार बनाएंगे, सातवीं में तीन बार, आठवीं में दो बार, नौवीं में तीन बार और फिर दसवीं और ग्यारहवीं के अंदर हम दो दो बार बनाएंगे। इस तरह हमारे ग्यारह चैन के अंदर हम डबल crochet इस तरह बनाते हुए इसे कंप्लीट करते हैं। इस तरह बनाते हुए इसके लास्ट में हमारे छब्बीस डबल crochet हो गए। पहली और दूसरी चैन में हमने दो बार बनाया था, तीसरी चैन में तीन बार बनाया, फिर चौथी में दो बार, पांचवी में तीन बार, छठी में दो बार, सातवीं में तीन बार, आठवीं में दो बार, नौवीं में तीन बार, दसवीं और ग्यारहवीं में हमने दो दो बार। तो कुल हमारे इसके अंदर छब्बीस डबल crochet हो गए। अब शुरू में तीन चैन बनाएंगे हम, अपने वर्क को टर्न करेंगे। पहले चैन में पहला डबल crochet हो गया। अब इसके अंदर आगे तीन डबल crochet और बना लेंगे तीन चैन में, तो आगे के पार्ट में हमारे कुल चार डबल crochet हो जाएंगे। चार डबल crochet हो गए हमारे। अब इसके अंदर हम पांच चैन स्किप कर देंगे। एक, दो, तीन, चार, पांच चैन स्किप करके छठी चैन के अंदर हम एक डबल crochet और बनाएंगे। अब पीछे के पार्ट के अंदर हम आठ डबल crochet बना लेंगे, फिर पांच चैन स्किप कर देंगे और फिर आगे के पार्ट के हम चार डबल crochet बना लेंगे। इस तरह हमारी दोनों बाजू बन जाएंगी और तीनों पार्ट हमारे डिवाइड हो जाते हैं। इस तरह हमारी ये दोनों बाजू बन गई हैं और हमारे दोनों पार्ट तैयार हो गए। अब इसके यहाँ पे तीन चैन बनाएंगे। आप चाहें तो इसमें हाफ डबल crochet की रो भी बना सकते हैं।
फिर सभी चैन के अंदर हम एक एक डबल क्रोशिया बना के इसे कंप्लीट करते हैं। इसने ये डबल क्रोशिया की रो कंप्लीट कर ली है। हमारी चोली तैयार हो गई है। इसके अंदर हम कुल तीन रो निकालते हैं डबल क्रोशिया की और ऊपर एक सिंगल क्रोशिया की। इस तरह जीरो नंबर की चोली तैयार हो गई है। अब इसके अंदर यहाँ पे हम अब शुरू में यहाँ पे तीन चैन बनाते हैं, अपने वर्क को टर्न करेंगे, सभी चैन के अंदर दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहली चैन में पहला डबल क्रोशिया हो गया, यहाँ पे एक डबल क्रोशिया और बनाते हैं तो हमारे दो हो गए। फिर अगले में भी दो बनाएंगे। इस तरह बनाते हुए इस रो को हम कंप्लीट करते हैं। इस तरह बनाते हुए मैंने अपनी ये रो कंप्लीट कर ली है, जिसमें मैंने सभी चैन के अंदर डबल क्रोशिया बना के इसे कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे शुरू में हम अपने वर्क को टर्न करेंगे। यहाँ पे छह चैन बनाऊंगी मैं, एक दो तीन चार पाँच छः। छः चैन बनाने के बाद अपनी उनमें चार बार लूप लेंगे, एक दो तीन चार, चार बार उनको लपेटेंगे। फिर इसी जगह पे जहाँ पे हमने चैन बनाई थी उसी चैन के अंदर यहाँ पे लूप लेंगे और दो दो करके हम निकालेंगे। एक बार निकाला, दो बार, तीन बार, चार बार, चार बार निकाला, हमारे दो लूप रह जाएंगे। फिर ऊपर से हम चार बार लपेटेंगे, एक दो तीन चार। फिर सेम चैन के अंदर ले जाएंगे, लूप निकालेंगे और दो दो करके निकालेंगे। एक बार निकाला, दो बार, तीन बार, चार बार। अब हमारे तीन लूप हो गए। हमने शुरू में छह चैन बनाई, फिर चार बार लपेट के बनाए, अब तीन बार लपेट, एक दो तीन बार उनको लेंगे। फिर सेम चैन में हम दो दो लूप करके बनाएंगे। एक बार बनाया, दो बार, तीन बार। अब हमारे चार लूप हो गए। वापस से तीन बार लेंगे, एक दो तीन। फिर इसी जगह हम दोबारा बनाएंगे। दो दो करके हमें कंप्लीट करना है। तो हमारे पांच लूप हो गए। पहले हमने चार बार लिया, फिर तीन बार, अब दो बार लेंगे, दो बार, फिर सेम चैन में लेंगे, एक बार, दो बार, फिर दो बार लेंगे, फिर इसी जगह बनाएंगे, एक बार, दो बार। तो हमारे ये सात लूप हो गए। अब सिंगल बार एक बार ही लेंगे, इसे एक बार करके बना लेंगे। अब हमारे आठ हो गए, फिर एक बार और लेंगे, तो कुल हमारे नौ लूप हो जाते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ लूप हो गए हमारे। अब दो दो करके सभी लूप को निकाल देंगे। एक बार निकाला, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छः बार, सात बार और ये आठ बार निकल गया, हमारा एक लूप बन गया। अब यहाँ पे हम चार चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार। चार चैन बनाने के बाद इसी चैन के अंदर पहली वाली के अंदर इसे यहाँ एक सिंगल crochet से हम इसे जोड़ देंगे, जो हमारा पहली चैन का लूप है। इस तरह यहाँ पे एक पर्ल सा बन जाएगा। अब सभी चैन के यहाँ बीच में एक एक सिंगल crochet हम बनाते जाएंगे, जो हमारा ये गैप रहता है इसके अंदर, इस तरह से ये छः सात, कुल हमारे ये आठ बनते हैं। आठ बन गए हमारे, क्योंकि नौ लूप थे हमारे, ऊपर वाले हमने एक चार चैन बना के इसे जोड़ा था, फिर इसके अंदर आठ और बन गए कुल। अब आगे हम इसमें दो चैन छोड़ देंगे, एक एक दो चैन छोड़ के तीसरी चैन के अंदर इसे यहाँ पे हम इस तरह से स्लिप चैन से हम इसे जोड़ देंगे, तो हमारी एक ये इस तरह से पत्ती बन जाती है। अब वापस से यहाँ पे हम शुरू में छह चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर वही एक दो तीन चार बार लेंगे। इसी जगह पे इसके अंदर हम लूप बनाते हैं, दो दो करके लूप बनेंगे हमारे। फिर वापस से चार बार लेंगे, इसी जगह दोबारा बनाएंगे हम, फिर तीन बार लेंगे। बस हमें हर बार दो दो बार करके निकालना है, दो दो लूप को एक साथ निकालना है। शुरू में चार बार लेके दो बार बनाना है, फिर तीन बार लेके दो बार बनाना है, फिर दो बार लेके दो बार बनाना है, फिर एक बार लेके हमें दो बार बनाना है। इससे कुल हमारी ये छह बार हमारी ये बनती है। तो कुल हमारी सात हो जाती हैं। शुरू में हमने छह चेन ली थी और फिर छह बार हम अपना इस तरह से ये वर्क करते हैं। लास्ट में हमारे कुल इसके अंदर नौ लूप रह जाते हैं, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। अभी नौ लूप को हम दो दो करके निकाल देंगे इस तरह से।
लास्ट में चार चैन बनाएंगे। चार चैन बनाने के बाद पहली चैन के अंदर जो हमारी चैन है यहाँ पे एक सिंगल क्रोशा बना देंगे। अब सभी चैन के अंदर हम एक एक सिंगल क्रोशा बना देंगे। यहाँ पे कुल हमारी आठ सिंगल क्रोशा बनते हैं। अब आगे हम एक एक दो चैन स्किप करेंगे, तीसरी चैन के अंदर इसे स्लिप चैन से जोड़ देंगे। इस तरह से हमारी ये पत्तियां बनती हैं। तो मैं सभी में कंप्लीट करके ले आती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह बनाते हुए मैंने इसकी सभी पत्तियों को कंप्लीट कर लिया है। ये कुल इसके अंदर दस पत्तियां बनी है मेरी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। अब इसके अंदर अपने रेड कलर से वर्क करेंगे हम, जिसका बॉर्डर बनाएंगे। आप चाहें तो इसमें कोई भी कलर यूज कर सकते हैं। यहाँ से अपनी इस पत्ती से स्टार्ट करेंगे तो नीचे से मैं एक दो चैन छोड़ के तीसरी चैन के अंदर यहीं से स्लिप चैन से ज्वाइन कर लूंगी। फिर यहाँ पे हम एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बनाएंगे। पांच चैन बनाने के बाद ऊपर जो हमने पर्ल बनाया इसके अंदर crochet को डालेंगे और यहाँ एक सिंगल क्रोशा बना देंगे। फिर यहाँ पे तीन चैन बनाएंगे हम। फिर इसी जगह पर्ल के अंदर यहाँ पे एक सिंगल क्रोशा और बना देंगे। फिर इसके आगे की तरफ हमारे जो हमने सिंगल क्रोशा बनाए थे उनके अंदर एक एक सिंगल क्रोशा बनाएंगे। तो इसके पास में एक चैन, यहाँ पे एक सिंगल क्रोशा, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, इस तरह सात सिंगल क्रोशा बनाएंगे। सात सिंगल क्रोशा बनाने के बाद अगले वाली पत्ती की एक दो तीन, तीसरी चैन से यहाँ से स्लिप चैन से हम ज्वाइन कर देते हैं। फिर पांच चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच। पांच चैन बनाने के बाद वापस से अपने पर्ल के अंदर जाते हैं, एक सिंगल क्रोशा बनाते हैं। फिर यहाँ पे तीन चैन बनाएंगे। तीन चैन बनाने के बाद वापस इसी जगह पे एक सिंगल क्रोशा और बना देते हैं। फिर आगे सात सिंगल क्रोशा बनाएंगे हम, एक दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर आगे एक, दो, तीन, तीसरी चैन में से स्लिप चैन से हम ज्वाइन कर देते हैं। इस तरह से हमारी ये कंप्लीट होती है। तो सभी पत्तियों पे कंप्लीट करती हूँ और इसके लास्ट में आके आपको दिखाती हूँ। इस तरह बनाते इसके लास्ट में आ गई हूँ मैं। अब लास्ट में आप चाहें तो इसे यहाँ इस वाली पत्ती से ज्वाइन भी कर सकते हैं या फिर इसके ऊपर बॉर्डर बना सकते हैं। मैंने इस तरह से ड्रेस बनाई हुई है, इससे मैंने इसके ऊपर इसके साथ में बॉर्डर बना के और लास्ट में से यहाँ ज्वाइन कर दिया है। अगर आपको ऊपर बॉर्डर नहीं बनाना हो तो आप इसे यहीं से ज्वाइन कर दें। मैं इसके ऊपर बॉर्डर बनाऊंगी तो मैं इस पत्तियों के साथ इसमें बॉर्डर बना लेती हूँ। अब आगे की जितनी भी चैन है सभी के अंदर हम एक एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और हमारी चोली के अंदर भी इसी तरह से हम सभी चैन के अंदर एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इससे बनाते हुए इसके मैं चोली के कॉर्नर पे आ गई हूँ। यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बना लिया, फिर यहाँ पे हम एक चैन बनाएंगे और इसी जगह इसके अंदर हम एक सिंगल क्रोशिया और बनाएंगे तो हमारे ऊपर ये कॉर्नर बन जाता है। सभी चैन के अंदर हम एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और इसे अपनी दूसरी पत्ती तक बना के इसे कंप्लीट कर लेते हैं। दूसरे कोने के ऊपर भी हमें एक जगह एक सिंगल क्रोशिया बनाना है, फिर एक चैन बनानी है और उसी जगह एक सिंगल क्रोशिया बनाना है और बीच में सभी जगह एक एक सिंगल क्रोशिया बना के इसे मैं कंप्लीट करती हूँ। इस तरह बनाते हुए इसके मैं दूसरी तरफ भी आ गई हूँ और यहाँ इसे स्लिप चैन से हम ज्वाइन कर देंगे और अपनी ऊन को हम कट कर देंगे। अगर आप इसे चाहें तो यहाँ दूसरी पत्ती से जिस तरह से हमने सभी पत्तियों को एक दूसरे से ज्वाइन किए उस तरह से इसे यहाँ ज्वाइन भी कर सकते हैं और इसे खुला भी रख सकते हैं। ये आपके ऊपर है तो मैं यहाँ पे इसे खुला रख रही हूँ, नोट लगा दूंगी मैं इसे और अपनी ऊन को यहाँ कट कर दूंगी। इससे हमारी ड्रेस कंप्लीट हो गई है। अब इसके साथ की हम कैप भी बनाएंगे। कैप बनाने के लिए मैं, मैं अपने लाइट कलर की ऊन लेती हूँ। इसके अंदर सबसे पहले हम मैजिक रिंग बनाते हैं। इस लूप के अंदर यहाँ पे शुरू में हम तीन चैन बनाएंगे। एक सिंगल crochet, एक डबल क्रोशिया तो हमारा ये हो गया। अब इसके अंदर हम नौ डबल क्रोशिया और बनाएंगे तो कुल हमारे इसमें दस डबल क्रोशिया हो जाएंगे। दस डबल क्रोशिया बनाने के बाद अपनी ऊन को हम इस तरह से खींच लेंगे और इसे पहली वाली चैन से, सॉरी तीसरी चैन से इसे स्लिप चैन से हम ज्वाइन कर देंगे। इससे हमारा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हो गया। शुरू में यहाँ तीन चैन बनाएंगे हम, पहला चैन में पहला डबल क्रोशा हो गया। अब इसी जगह एक डबल क्रोशा और बनाएंगे तो हमारे दो डबल क्रोशा हो गए। फिर अगली के अंदर हमें एक डबल क्रोशा बनाना है, फिर तीसरी चैन में हमें दो बनाना है। तो हमें एक चैन के अंदर तो एक बार सिंगल डबल क्रोशा बनाना है और दूसरी चैन के अंदर हमें दो बार डबल क्रोशा बनाना है। तो कुल हमारे पांच डबल क्रोशा इंक्रीज हो जाएंगे। लास्ट में इसमें हमारे कुल पंद्रह डबल क्रोशा हो जाएंगे। लास्ट में हमारे पंद्रह डबल क्रोशा हो गए। अब इसे यहाँ ऊपर तीसरी चैन से हम इसे स्लिप चैन से ज्वाइन कर देंगे। फिर शुरू में तीन चैन बनाते हैं और सभी चैन के अंदर हमें एक ही बार बनाना है। पहली चैन में पहला हो गया, दूसरी में एक बार बनाया, फिर तीसरी में भी एक बार बनाएंगे। तो पंद्रह चैन के अंदर हमारे पंद्रह डबल क्रोशा हो जाएंगे। इस तरह हमारी कैप की लंबाई कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद अपनी ऊन को हम कट कर देते हैं। इस तरह मैंने अपनी रो कंप्लीट करके अपनी ऊन को कट कर दिया है। अब वापस से अपनी रेड कलर की ऊन लेंगे और इसे इसके चारों तरफ हम झालर बनाएंगे। इसके शुरू में यहाँ पे हम दो चैन बनाते हैं। पहला हाफ डबल क्रोशा हमारा ये हो गया। अब इसी जगह इसके अंदर हम एक हाफ डबल क्रोशा और बनाएंगे। तो हमें सभी चैन के अंदर दो दो हाफ डबल क्रोशा बनाना है। तो सभी चैन के अंदर मैं दो दो हाफ डबल क्रोशा बना के इसे कंप्लीट करती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह हमारी ये कैप भी कंप्लीट हो गई है। मैंने इसके अंदर एक crochet से सिंपल डोरी बना के इसमें डोरी डाल दी है। अगर आप इसे खुला रखते हैं तो इसमें डोरी डाल लें, नहीं रखते हैं तो आप इसमें डोरी ना भी डालें, आपके ऊपर है। इस तरह से हमारी ये ड्रेस कंप्लीट होती है। अगर आपको मेरी ड्रेस अच्छी लगी हो तो मेरे video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.